फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल saral gyaan में। आज हम करने वाले हैं ssc je के क्वेश्चन पेपर का सॉल्यूशन, जो कि चार तीन दो हज़ार सत्रह को आफ्टरनून शिफ्ट में हुआ था। इसमें हम सभी reasoning के क्वेश्चन करने वाले हैं। अगर आपने इसका मॉक टेस्ट वाला वीडियो नहीं देखा तो आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। मेरे चैनल पे प्लेलिस्ट में जाकर आप वो वीडियो जरूर देखिएगा, उसमें सारे क्वेश्चन हैं और उन क्वेश्चनों के आंसर इस वीडियो में है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, ब्रिक मोर्टार बॉडी का संबंध किससे होगा? तो बॉडी का संबंध होगा फ्लैश से, क्योंकि मोर्टार का मतलब होता है गारा। जैसे ब्रिक, अ, गारे से बनती है, ऐसे ही बॉडी राख से बनती है। सेकंड क्वेश्चन है, सेकंड क्वेश्चन है, चेस केयरफुली एक्ट का संबंध किससे होगा? तो वो होगा एक्टिवली। जैसे ये एडवर्ब है केयरफुली, ऐसे ही ऑप्शन नंबर फोर एक्टिवली, वो भी एडवर्ब है एक्ट का। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर दो में थोड़ी ग्रामर लग रही थी। क्वेश्चन नंबर तीन की बारी है। क्वेश्चन नंबर तीन में बैक का जो संबंध है फोर्थ से, वो राइज का किससे होगा? तो बैक मतलब पीछे, फोर्थ मतलब आगे। बैक, बैक का अपोजिट फोर्थ है, तो राइज का अपोजिट फॉल होगा। अब है बारी क्वेश्चन नंबर चार की। क्वेश्चन नंबर चार में यहाँ पे होना है plus one plus three plus five, यानी कि क्यू में प्लस वन अगर करेंगे तो आर, पी में प्लस थ्री करेंगे तो एस, और ओ में प्लस फाइव करेंगे तो टी। ऐसे ही अगर आई में, आई में अगर हम प्लस वन करेंगे तो जे, एच में प्लस वन करेंगे तो के, जी में प्लस वन, एच में प्लस थ्री करेंगे तो के, और जी में प्लस फाइव करेंगे तो एल मिलेगा। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर एक। अब बारी है क्वेश्चन नंबर पाँच की। क्वेश्चन नंबर पाँच में जो यहाँ चार लेटर हैं, यहाँ पे छः हो गए, ऐसे ही यहाँ चार लेटर हैं तो अगला छः वाला हमें मिलेगा। छः वाला ऑप्शन नंबर दो में है। तो राइट आंसर होगा D A M M E D. अब बारी है क्वेश्चन नंबर छः की। क्वेश्चन नंबर छः में जैसे ये आर ई डी पे ख़त्म हुआ है तो अगला आर ई डी से शुरू हुआ है, और ये एल यू एम पे ख़त्म हुआ है तो अगला एल यू एम से शुरू होगा। अब क्योंकि यहाँ पे पाँच वर्ड हैं तो अगले में भी पाँच ही हैं, यहाँ पे चार वर्ड हैं तो अगले में भी चार ही होंगे, तो ऑप्शन नंबर चार राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सात। क्वेश्चन नंबर सात का दो का जो संबंध है आठ से, यानी कि दो अनुपात दो का क्यूब है, तो ऐसे ही पाँच अनुपात पाँच का क्यूब होना चाहिए, तो ये होगा एक सौ पच्चीस राइट आंसर। अब अगले क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आठ। क्वेश्चन नंबर आठ में अगर हम एक सौ निन्यानवे, नौ सौ निन्यानवे में प्लस टू करेंगे तो एक हज़ार एक मिलेगा। ऐसे ही निन्यानवे में अगर प्लस टू करेंगे तो एक सौ एक मिलेगा। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर दो। अब बारी है क्वेश्चन नंबर नौ की। क्वेश्चन नंबर नौ में यहाँ पे एक बटा तीन का अगर इन्वर्स करेंगे तो तीन हो जाएगा, अगर दो बटा पाँच का इन्वर्स करेंगे तो पाँच बटा दो हो जाएगा। ऑप्शन नंबर दो राइट आंसर। अब है हमारी क्वेश्चन नंबर दस की। क्वेश्चन नंबर दस में स्माइल, गिगल, क्राई और लाफ, इन तीनों में हमें ऑड छांटना है तो वो होगा क्राई। ये ऑप्शन नंबर तीन राइट आंसर है। बाकी जो भी हैं वो हंसने के ही या मुस्कुराने के ही एक न एक प्रकार है। बारी है क्वेश्चन नंबर ग्यारह की। क्वेश्चन नंबर ग्यारह में हमें ऑड छांटना है और इसमें लिखा है tossed and turn, rise and fall, run and jog, slip and skid. अब देखिए ये सब एक जैसे हैं। स्लिप करना या स्किड करना दोनों का मतलब होता है फिसलना, रनिंग करना या जॉग करना दोनों का मतलब होता है एक ही भागना, लेकिन राइज और फॉल ये अपोजिट है। राइट आंसर यही होगा। और टोज एंड टर्न यानी कि फेंक दिया या बदल दिया।
बारी है क्वेश्चन नंबर बारह की, इसका right answer option number two ही है। अब बारी है क्वेश्चन नंबर बारह की। क्वेश्चन नंबर बारह में भी हमें ऑड ही छांटना है। क्वेश्चन नंबर बारह में यहाँ पे paper, pepper and salt, napkin and glass, glass and fork, plate and knife. तो इसमें पेपर एंड सॉल्ट ये हम खाने में यूज़ करते हैं, बाकी ये इनमें से हम कुछ भी खा नहीं सकते, इसलिए ऑप्शन नंबर एक राइट आंसर होगा। अब बारी है क्वेश्चन नंबर तेरह की। क्वेश्चन नंबर तेरह में यहाँ पे हुआ है जो एम और पी है, यहीं पे प्लस थ्री है, बाकी ये सब में प्लस फोर है। एम से पी पे जाना होगा तो प्लस थ्री करेंगे, एक मिनट, अगर हमें एम में प्लस थ्री करेंगे तो पी मिलेगा, लेकिन बी में प्लस फोर करेंगे तो एफ मिलेगा, ओ में प्लस फोर करेंगे तो एस मिलेगा और एस में प्लस फोर करेंगे तो डब्ल्यू मिलेगा। लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं है, यहाँ प्लस तीन है तो राइट आंसर ये होगा। अब बारी है क्वेश्चन नंबर चौदह की। क्वेश्चन नंबर चौदह में कैरियर यानी कि व्यवसाय, मेडिकेयर, स्केरक्रो, क्रेमिल, इन सब में हमें ऑड छांटना है। तो इसमें क्रेमिल यानी कि ऑप्शन नंबर चार ऑड है। अब इसमें यहाँ पे सी ए आर ई यहाँ पे है, सी ए आर ई यहाँ पे है, सी ए आर ई यहाँ पे भी है, लेकिन सी ए आर ई इसमें यहाँ नहीं है, तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर चार। अब है हमारी क्वेश्चन नंबर पंद्रह की। क्वेश्चन नंबर पंद्रह में हमें ऑड छांटना है। तो यहाँ पे अगर हम बीच वाले दो देखे हैं लेटर, तो यू और आई यानी कि वोवेल हैं। यहाँ पे भी बीच वाले आई और ओ वोवेल हैं, या ई और ओ ये भी वोवेल हैं, लेकिन यहाँ पे बीच वाले दो एस और डी जो कि कॉन्सोनेंट है, तो आंसर ऑप्शन नंबर दो होगा। अब बारी है क्वेश्चन नंबर सोलह की। क्वेश्चन नंबर सोलह में ऑप्शन तीन हमारा आंसर होगा, क्योंकि ये एक इवन यानी कि सम संख्या है, बाकी ये सारी जो भी हैं ऑड हैं यानी कि विषम। अब बारी है क्वेश्चन नंबर सत्रह की। क्वेश्चन नंबर सत्रह में चार प्लस छः दस होगा, छः प्लस चार भी दस होगा और पाँच प्लस पाँच भी दस ही होगा, लेकिन तीन प्लस तीन नौ होगा। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर तीन।
अब है बारी क्वेश्चन नंबर अट्ठारह की। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह में अगर हम यहाँ देखेंगे तो अस्सी प्लस ग्यारह जो कि होगा इक्यानवे, और अगर हम इन दोनों को भी जोड़ दें तो ये होगा दस, नौ और एक दस। ये एक इवन यानी कि सम संख्या है। ऐसे ही अगर हम तेरह प्लस चौरानवे को जोड़ेंगे तो चार और तीन सात, नौ और एक दस, अब सात और एक आठ, ये भी एक सात और एक आठ, ये भी एक सम संख्या है। इसी तरह अगर हम अठारह प्लस वन थ्री वन इन्हें जोड़ेंगे तो आठ और एक नौ, तीन और एक चार और ये एक, तो यहाँ नौ और एक दस और चार चौदह, तो इनका योग जो आएगा वो आएगा चौदह। अब बात करते हैं ऑप्शन नंबर फोर की। तो चौबीस plus one seven three is equal to चार और तीन सात, सात और दो नौ और ये एक, अब आठ दूनी सोलह और एक सत्रह, इसे अगर हम जोड़ेंगे तो यहाँ आएगा सत्रह। सिर्फ इनके योग में ऑड नंबर आता है जो कि है सत्रह, बाकी इन तीनों के योग करने पे सम संख्या आती है। तो ऑप्शन नंबर चार हमारा राइट आंसर हो जाएगा। अब बारी है क्वेश्चन नंबर उन्नीस की। क्वेश्चन नंबर उन्नीस में पहले ये लास्ट वाले डबल हुए, फिर सेकंड लास्ट और ये, फिर उससे पहले वाले, फिर सेकंड और थर्ड वाले, अब फर्स्ट और थर्ड लेटर डबल होंगे तो ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक। अब है बारी क्वेश्चन नंबर बीस की। क्वेश्चन नंबर बीस में I R से ख़त्म होकर I R पे ये शुरू हुआ और ये वाला सी ई पे ख़त्म होकर सी ई से शुरू हो रहा है, ये ए आर पे ख़त्म हुआ तो अगला ए आर से शुरू होगा, ऑप्शन नंबर दो राइट आंसर। अब है बारी क्वेश्चन नंबर इक्कीस की। क्वेश्चन नंबर इक्कीस में यहाँ पे तीन लेटर हैं, फिर चार हुए, फिर पाँच हुए, फिर छः हुए, अगले में सात होंगे, ऑप्शन नंबर एक। अब बारी है क्वेश्चन नंबर बाईस की। क्वेश्चन नंबर बाईस में हो रहा है प्लस तीन, यानी कि एफ में प्लस तीन करोगे तो आई, आई में प्लस तीन करोगे तो एल, एल में प्लस तीन करोगे तो ओ, ओ में प्लस तीन करोगे तो आर. तो है बारी क्वेश्चन नंबर तेईस की। क्वेश्चन नंबर तेईस में हो रहा है प्लस वन, यानी कि Q plus one R S T फिर यू फिर एल एम एन ओ यहाँ पी, तो यू और पी जिसमें होगा वो हमारा राइट आंसर है ऑप्शन नंबर चार।
अब है हमारी क्वेश्चन नंबर चौबीस की। क्वेश्चन नंबर चौबीस में ये ओ थर्ड पोजीशन पे था, फिर ये फोर्थ पे आया, फिर फिफ्थ पे, सिक्स पे, अब ये फर्स्ट पहले पे आ जाएगा। तो O X X X X, option number दो। अब बारी है क्वेश्चन नंबर पच्चीस की। क्वेश्चन नंबर पच्चीस में यहाँ पे पहले हुआ माइनस चार, यानी कि सात माइनस चार बराबर तीन। अब तीन में हुआ माइनस पाँच, यानी कि ये आ जाएगा माइनस का दो। अब माइनस के दो में हुआ माइनस का छः, तो ये हो जाएगा माइनस का आठ। ऐसे ही सात तीन दो आठ, तो यहाँ पे आ जाना चाहिए तीन। राइट आंसर ऑप्शन नंबर तीन। बारी है क्वेश्चन नंबर छब्बीस की। क्वेश्चन नंबर छब्बीस में हो रहा है माइनस का पाँच बटे छः। माइनस पाँच बटे छः होने के कारण ये तीन बटे दो में माइनस पाँच बटे छः जब हम करेंगे तो एलसीएम आ जाएगा छः और इधर आएगा तीन तीन नौ माइनस पाँच, यानी कि आ जाएगा चार बटे छः। और चार बटे छः को अगर हम काटेंगे तो दो दूनी चार, दो तीन छः, यानी कि दो बटे तीन यहाँ पे आएगा और दो बटे तीन यहाँ पे आ भी रहा है। अब हम दो बटे तीन में माइनस पाँच बटे छः अगर करेंगे तो फिर एलसीएम आएगा छः और दो दूनी चार माइनस पाँच, यानी कि माइनस का एक बटा छः, जो कि ऑप्शन नंबर चार में है। अब बारी है क्वेश्चन नंबर सत्ताईस की। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस में सारी अभाज्य संख्याएं हैं, यानी कि सैंतीस, सैंतीस की अगली अभाज्य संख्या इकतालीस, इकतालीस की अगली अभाज्य संख्या तैंतालीस, ऑप्शन नंबर चार, और उसके बाद सैंतालीस और फिर तिरपन। अब बारी है क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस की। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस में इस डाटा के अनुसार, क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस में इस डाटा के अनुसार हम यहाँ पे लिख सकते हैं कि जे छोटा है के से और के छोटा है एल से और आई बड़ा है के से। तो अब कंक्लूजन ये दिया गया है, यानी कि निष्कर्ष हमें निकालना है कि जे छोटा है एल से, तो ये बिल्कुल सही है। यहाँ पे जे छोटा है एल से।
और आई बड़ा है जे से, आई बड़ा है जे से, ये भी सही है क्योंकि एरो के निशान इस तरीके से हैं तो आई बड़ा है जे से। तो both A and first and second are correct. अब बारी है क्वेश्चन नंबर उनतीस की। क्वेश्चन नंबर उनतीस में यहाँ पे कुछ वेट दिए गए हैं, तीस, चालीस, पचास, सत्तर, नब्बे। इनसे जोड़ के हमें बताना है कि कौन सा इन चारों ऑप्शन में से नहीं बन सकता। तो अब अगर हम इन्हें जोड़ेंगे तो ये देखिए मैंने आपके लिए लिख दिया है कि अगर सत्तर प्लस तीस प्लस नब्बे करेंगे तो आएगा एक सौ नब्बे, सत्तर प्लस चालीस प्लस नब्बे करेंगे तो आएगा दो सौ, सत्तर प्लस पचास प्लस नब्बे करेंगे तो दो सौ दस, तो दो सौ बीस हमारा राइट आंसर हो जाएगा, ये नहीं बन सकता। अब है बारी क्वेश्चन नंबर तीस की। क्वेश्चन नंबर तीस में कहा गया है कि यदि H C R A I Y T को एक दो तीन चार पाँच छः सात लिखा जाए तो इन चारों में से वो कौन सा ऑप्शन होगा जो एक अर्थपूर्ण शब्द का निर्माण करता है, यानी कि मीनिंगफुल वर्ड कौन से ऑप्शन से बनेगा। तो वो ऑप्शन है दो एक चार तीन पाँच सात छः। अगर इसे हम बनाएंगे वर्ड तो बनेगा C H A R I T Y, इसका मतलब चैरिटी यानी कि दान। तो ऑप्शन नंबर चार सही आंसर है। अब बारी है क्वेश्चन नंबर इकतीस की। क्वेश्चन नंबर इकतीस में अगर हम यहाँ देखें तो कोडिंग डिकोडिंग का ये क्वेश्चन है। अब यहाँ पे A N T I Q U E S को D Q W L T X H V लिखा गया है, तो एफ ओ एक्स यानी कि फॉक्स को क्या कोड लिखा जाएगा। तो यहाँ पे ए में अगर प्लस तीन करेंगे तो हमें डी मिलेगा, एन में प्लस तीन करेंगे तो क्यू मिलेगा, टी में प्लस तीन करेंगे तो डब्ल्यू, ऐसे ही प्लस तीन हो रहा है सब में। तो अगर हमें फॉक्स का निकालना है, फॉक्स का कोड अगर हमें निकालना है तो हमें एफ में प्लस तीन करना पड़ेगा, फिर ओ में प्लस तीन करना पड़ेगा और फिर एक्स में प्लस तीन करना पड़ेगा। तो ये सब करने के बाद हमें मिलेगा ऑप्शन नंबर एक यानी कि I R A. Option number तीन, ऑप्शन नंबर एक राइट आंसर है। अब है बारी क्वेश्चन नंबर बत्तीस की। यहाँ पे दिया गया है येलो वाले में फोर टू सिक्स का मतलब board is black, two one three यानी कि ग्रीन वाले में लिखा है चौक इज वाइट और ब्लू वाले में लिखा है फाइव टू थ्री यानी कि ब्लैक और वाइट। अगर हमें कोड ढूंढना है और का, तो और का कोड ढूंढने के लिए अब हम यहाँ देखेंगे कि और का कोड या इन तीनों में है फाइव टू थ्री में, या तो फाइव होगा या टू होगा या थ्री होगा। टू यहाँ पे ऑप्शन में है नहीं, तो ऑप्शन नंबर तीन या चार यही हमारे राइट आंसर होंगे। तो अब देखते हैं ब्लैक, ब्लैक ब्लू वाले में भी है और ब्लैक येलो वाले में भी है यहाँ पे। अब ब्लू और येलो इन दोनों में कोड में जो कॉमन है वो है यहाँ पे दो है और यहाँ पे भी दो है, तो ब्लैक का कोड हो गया दो। इसे लिख लो बी एल ए सी के का कोड है दो। अब ब्लू वाले में वाइट है और येलो वाले में तो ऐसा वाइट नहीं है, ग्रीन वाले में वाइट है। इन दोनों के कोड में यानी कि फाइव टू थ्री और टू वन थ्री में कॉमन जो है टू और थ्री है। तो वाइट का कोड टू भी हो सकता है, थ्री भी हो सकता है, लेकिन टू कोड तो हमने पहले ही ब्लैक का चुन लिया है। अब इन तीनों में ऐसा कुछ भी नहीं जो कॉमन हो, तो वाइट का कोड जो हो जाएगा वो हो जाएगा थ्री। और इसी तरह से जो फाइव कोड होगा वो हमारा राइट आंसर होगा जो आयोग ने दे रखा है। यहाँ पे ये जो थ्री है वो यूज़ हुआ है वाइट के लिए, और ये जो टू है, ये वाला जो टू है ये यूज़ हुआ है वाइट के लिए। यहाँ पे ये वाला टू, जो टू है वो यहाँ पे नहीं आना चाहिए था, ये मिसप्रिंटिंग है। यहाँ पे इसकी जगह चौक का कोड आता जो कि कुछ और होता टू के अलावा। बाकी सब तीन जो कोड है वो कोड है वाइट का, ब्लैक का कोड है दो और पाँच कोड है हमारा राइट आंसर। अब क्वेश्चन नंबर तैंतीस, क्वेश्चन नंबर तैंतीस में कहा गया प्लस को अगर हम गुणा लिखें, माइनस को प्लस, गुणा को भाग, भाग को माइनस लिखेंगे तो इस समीकरण का हल क्या होगा। अगर मैं क्वेश्चन के अकॉर्डिंग चलूं तो इस समीकरण को हम लिखेंगे zero point one two five into three two plus five four divided by three. अब अगर मैं इस क्वेश्चन को सॉल्व करूंगा तो यहाँ पे बटे में एक हज़ार आएगा, अब पाँच से ये जाएगा पच्चीस बार में और ये पाँच से जाएगा दो सौ बार में, तो बीस बार में, हाँ दो सौ बार में। अब ये आठ से चार बार में, ये ऐसे दो से कर लो तो ये हो जाएगा सोलह बार में, ये दो से जाएगा सौ बार में, ये पच्चीस से चार बार में और ये चार चौक सोलह, ये चार बार में। तो इधर तो बचा इन सब की जगह पे चार। अब चौंतीस भाग तीन अगर हम करेंगे, तीन एकम तीन, तीन तीन अट्ठे चौबीस, तो अट्ठारह इधर बचा। अब अट्ठारह और चार ये हो जाएंगे बाईस। ऑप्शन नंबर एक राइट आंसर होगा। ऑप्शन नंबर एक हमारा राइट आंसर है। ऑप्शन नंबर तीन भी बाईस ही है, तो ये मिसप्रिंटिंग है। इसमें से जो भी ऑप्शन बाईस है वो राइट आंसर है। अब बारी है क्वेश्चन नंबर चौंतीस की। क्वेश्चन नंबर चौंतीस में यह ये ब्लड रिलेशन का एक क्वेश्चन है, तो इसका अगर मैं अर्थ निकालने जाऊं तो पी माँ है क्यू की और क्यू बेटी है, और क्यू बहन है एस की और आर की बेटी है, आर पिता है, तो इस तरीके का रिलेशन बनेगा। पी और आर पति पत्नी है। तो यहाँ पे जो राइट आंसर हुआ P is mother of S, यानी कि P is mother of S, option number two, P माँ है एस की। अब बारी है क्वेश्चन नंबर पैंतीस की। क्वेश्चन नंबर पैंतीस में यहाँ पे नौ प्लस छः माइनस नौ प्लस छः माइनस सात प्लस एक अगर मैं करूँ, जो कि यहाँ पे दिया गया है नौ सत्तानवे परसेंट इकसठ, इसे मैंने सॉल्व करा तो यहाँ पे मुझे मिलेगा नौ और छः पंद्रह माइनस आठ यानी कि सात, जो कि यहाँ बराबर में दिया गया है। अब ऐसे ही अगर मैं इसे सॉल्व करूँगा तो मुझे राइट आंसर मिल जाएगा। तो इसे पहले मिटाते हैं। अब नौ प्लस दो माइनस करना है छः प्लस पाँच से, तो नौ दो ग्यारह माइनस छः प्लस पाँच ग्यारह, और यहाँ माइनस होना है ये, ये तो गलत हो गया। चलिए इसे पैंतीस नंबर क्वेश्चन को मैं आपको दोबारा बताता हूँ। यहाँ अब सत, इस उदाहरण को हम लेते हैं, सत्तावन प्रति सतानवे प्रतिशत इकसठ बराबर सात, ये कैसे आया देखते हैं। तो सत्तानवे को मैंने ऐसे लिख लिया और यहाँ पे था इकसठ, इकसठ को मैंने ऐसे लिख लिया। तो अब मुझे करना है यहाँ पे माइनस और बीच में करना है प्लस। तो यहाँ पे ये दोनों माइनस होंगे तो बचेगा दो और ये दोनों माइनस होंगे तो बचेगा पाँच। अब इन दोनों को जोड़ के आएगा सात। उसके बाद अगर हम ऐसे ही करें इसके लिए, यानी कि बयानवे और पैंसठ के लिए, तो बानवे को मैंने लिख लिया ऐसे और पैंसठ को लिख लिया यहाँ पर, बीच में कर दिया प्लस और इन्हें कर दिया माइनस, तो मुझे मिलेगा नौ माइनस दो यानी कि सात और प्लस छः माइनस पाँच यानी कि एक, ये हो जाएगा आठ, ऑप्शन नंबर चार। अब बारी है क्वेश्चन नंबर छत्तीस की। क्वेश्चन नंबर छत्तीस में यहाँ पे अगर हम देखें तो छठे स्थान पे टी है, यहाँ पे पाँचवें स्थान पे टी है, यहाँ पे चौथे स्थान पे टी है, यहाँ पे दूस तीसरे स्थान पे टी है, यहाँ पे दूसरे स्थान पे टी है, स्थान नंबर दो पे मतलब पोजीशन टू पे। अब आएगा पहले स्थान पे, तो ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन। अब है बारी क्वेश्चन नंबर सैंतीस की। क्वेश्चन नंबर सैंतीस में हमें मिला था यू ओ ओ। अब अगर हम इसके दोनों साइड एक एक ओ बढ़ा दें तो हम बन जाएगा पद नंबर दो। अगर एक बार और ओ ओ बढ़ा दे तो बन जाएगा पद नंबर तीन। अगर एक और बार बढ़ा दे तो चार ओ इस साइड, चार ओ उस साइड, तो ऑप्शन नंबर दो यानी कि अगला पद यही होगा राइट आंसर। अब है बारी क्वेश्चन नंबर अड़तीस की। क्वेश्चन नंबर अड़तीस में इसने कहा है कि एक व्यक्ति स्टार्टिंग पॉइंट से सात किलोमीटर नॉर्थ चला, फिर वेस्ट में मुड़ के तीन किलोमीटर चला, फिर साउथ में मुड़ के सात किलोमीटर और फिर राइट टर्न लेके पाँच किलोमीटर। ये पाँच है, ये सात है, ये सात है और ये तीन है। अब पूछा गया है कि वो स्टार्टिंग पॉइंट से with respect to his starting point कहाँ है। स्टार्टिंग पॉइंट से वो वेस्ट में है, वो भी आठ किलोमीटर, तो आठ kilometre west to starting point, ये होगा राइट आंसर ऑप्शन नंबर तीन। अब है बारी क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन की। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन में कहा गया यहाँ पे दो वुमेन है, तो वुमेन ए जब चली, एक ही पॉइंट से दोनों वुमेन चलेंगी, तो वुमेन ए जब चली तो वेस्ट में चली तीन किलोमीटर, फिर वो लेफ्ट मुड़ी और दस किलोमीटर चली, फिर वो लेफ्ट मुड़ी और नौ किलोमीटर चली। ये है तीन, ये है दस और ये है नौ। अब इसी पॉइंट से वुमेन नंबर बी यहाँ पे पहुँच गई ए, अब बी यहीं से चलेगी और छः किलोमीटर ईस्ट में जाएगी, उसके बाद दो राइट मुड़ के दो किलोमीटर। अब वो पूछ रहा है कि ए के रिस्पेक्ट में वेयर इज़ बी, यानी कि बी कहाँ है अब with respect to the position of A, A के रिस्पेक्ट में अब बी कहाँ पे है, तो ए के नॉर्थ में है बी, वो भी आठ किलोमीटर, क्योंकि दस में से दो गए तो आठ, तो B is eight kilometre to north of A, option number two right answer. अब बारी है क्वेश्चन नंबर चालीस की। क्वेश्चन नंबर चालीस में यहाँ पे दिए गए हैं दो स्टेटमेंट और एक कंक्लूजन, ये दो कंक्लूजन। अब हमें वेन डायग्राम बनाना है। ऑल ब्रिजेस आर ब्रिक्स, यानी कि जितने भी ब्रिज हैं B R I D G E S, सब के सब किसमें आ गए, ब्रिक्स में आ गए, B R I C K S. उसके बाद नो स्टोन आर ब्रिजेस, यानी कि कोई भी स्टोन एस टी ओ एन वो नहीं है ब्रिज, यानी कि अंदर वाला। तो अब कंक्लूजन में इसने पूछा है सम ब्रिक्स आर स्टोन, क्या कुछ ब्रिक्स ऐसे हैं जो स्टोन हैं, तो हम कहेंगे नहीं, क्योंकि ब्रिक्स और स्टोन के बारे में हमें कुछ नहीं कहा गया। सम कंक्लूजन टू कहता है कि some bricks some stones are bridges, तो सम स्टोन यानी कि कुछ स्टोन ब्रिजेस हैं, तो हमें पहले ही कहा गया है कि नो स्टोन इज ब्रिजेस, तो ये भी कंक्लूजन टू भी गलत हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर तीन हम चूज़ करेंगे, neither one nor two follow. अब बारी है क्वेश्चन नंबर इकतालीस की। क्वेश्चन नंबर इकतालीस में कहा गया है should camera be installed in public school classroom to monitor teachers, यानी कि क्या टीचर्स को मॉनिटर करने के देखने के लिए पब्लिक क्लासरूम में, पब्लिक स्कूल के क्लासरूम में हमें कैमरा इंस्टॉल करना चाहिए। आर्गुमेंट वन कहती है नो, आर्गुमेंट वन कहती है no this is violate privacy norms, यानी कि ये उनकी निजता को निजता का विरोध करता है। आर्गुमेंट टू कहता है yes this will make teachers more accountable increasing their productivity. तो इसका राइट आंसर, इसका मतलब हो जाएगा कि हाँ, ये टीचर्स को और ज़्यादा काम करने के लिए मजबूर कर देगा। तो ऑप्शन नंबर चार हमारा राइट आंसर है, if argument second is strong, यानी कि आर्गुमेंट सेकंड स्ट्रॉन्ग है। अब बारी है क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू की। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू में बताना है कि इन जो ये प्रश्न आकृति है इससे हम इन ऑप्शन में से कौन सी आकृति नहीं बना सकते। तो होगा ऑप्शन नंबर टू, यानी कि यहाँ पे क्रॉस और पॉइंट, ये डॉट, ये आ, नहीं, इसका ये चार बिंदु और ये क्रॉस एक साथ दिखाए गए हैं ऑप्शन नंबर टू में, लेकिन यहाँ पे ये अपोजिट है तो इसलिए ये नहीं बन सकता। Option number two right answer है। अब है बारी क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री की। क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू। आप देख ही सकते हैं मैंने इन पे कलर कर दिया है। अब बारी है क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर की। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर एक। यहाँ पे रिलेशन ढूंढना था एक्टर्स, एक्ट्रेसेस और प्रोड्यूसर में, तो बीच वाला हो जाएगा प्रोड्यूसर के लिए, इधर वाला हो जाएगा एक्टर के लिए, इधर वाला हो जाएगा एक्ट्रेसेस के लिए। अब है बारी क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव की। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव में कहा गया है कि आकृति में वर्ग पुरुषों को दर्शाता है, यानी कि ये, ये जो है वो पुरुषों को दर्शाता है। अच्छा, त्रिकोण जूडो खिलाड़ी को दर्शाता है, ये जूडो वाले हो गए। व्रत कराटे, यहाँ पे ये कराटे सर्कल के लिए, और जो ये है ये आयत महिलाओं को दर्शाता है, ये हो गए महिला। तो अब हमसे पूछा गया है कि वर्ण का कौन सा समूह पुरुषों को दर्शाता है जो कराटे खिलाड़ी हैं, यानी कि वर्ग में भी हों और कराटे यानी कि सर्कल में भी हो। तो ऐसा तो एफ है, मैं इसे इरेज करके दिखाता हूँ। ऐसा तो सिर्फ एफ है जो सर्कल में भी है और वर्ग में भी है, तो इस जिसमें एफ है वो राइट आंसर हो सकता है, यानी कि ये तो नहीं हो सकता और ये भी नहीं हो सकता। अब आगे इसमें लिखा है कि कराटे खिलाड़ी है जो और जूडो खिलाड़ी जो पुरुष नहीं है, ऐसा जूडो खिलाड़ी जो पुरुष नहीं है वो तो है बी, यानी कि वर्ग में ना हो और ट्रायंगल में हो, तो बी और एफ जिसमें है, यानी कि ऑप्शन नंबर चार हमारा राइट आंसर है हो गया। अब बारी है क्वेश्चन नंबर 46 की। क्वेश्चन नंबर 46 में अगर हम आकृति बनाएंगे तो वो आकृति बनेगी इस तरीके से ये, तो ये हमें मिलती है ऑप्शन नंबर टू में, ये हमारा राइट आंसर है। अब बारी है क्वेश्चन नंबर 47 की। क्वेश्चन नंबर 47 में ये हो जाएगा इस तरीके से, मैं आपको दिखाता हूँ। तो ये देखिए क्वेश्चन नंबर टू हमारा राइट आंसर होगा, ये आकृति ऑप्शन नंबर टू में हमें निहित मिलेगी। अब है बारी क्वेश्चन नंबर 48 की। क्वेश्चन नंबर 48 में यहाँ पे ये जो कहा गया है एक ट्रायंगल था, इसे हमने ऊपर से यहाँ मोड़ा, उसके बाद इसे इस साइड से मोड़ा, उसके बाद हमने इसे इस साइड से भी मोड़ दिया, तो ये एक ट्रायंगल बन गया। फिर हमने इस पर प्रिंट निशान लगाया ये, तो अब जब ये खुलेगा तो ये बनेगा कुछ इस तरीके से, यहाँ पे एक ट्रायंग चतुर्भुज आयत बनेगा और यहाँ पे ट्रायंगल, यहाँ पे भी एक चतुर्भुज बनेगा और यहाँ पे एक ट्रायंगल, और उल्टा इसका यहाँ पे चतुर्भुज और यहाँ पे एक ट्रायंगल हो जाएगा। ऐसा हमें जो दिखता है वो है ऑप्शन नंबर ती चार में, तो ऑप्शन नंबर चार राइट आंसर हो जाएगा। अब बारी है क्वेश्चन नंबर 49 की। 49 में अगर हम इसकी मिरर इमेज बनाएंगे तो ये कुछ इस तरह से बनेगी, एक ट्रायंगल इसके ऊपर और वो, तो ऐसा हमें देखने के मिलता है ऑप्शन नंबर फोर वन में, तो ये होगा राइट आंसर ऑप्शन नंबर एक। अब बारी है क्वेश्चन नंबर बारह की। ध्यान याद रखिएगा कि जब मैंने इसका मॉक टेस्ट क्वेश्चन बना के डाला था उसमें क्वेश्चन नंबर पचास की जगह ये वाला क्वेश्चन रिपीट हो गया था, क्वेश्चन नंबर पैंतालीस वहाँ पे रिपीट हो गया था। तो क्वेश्चन नंबर पचास वो रिपीट इसलिए हुआ था कि क्वेश्चन नंबर पचास मुझे इस टाइप का कहीं मिला ही नहीं, तो मैं ये दूसरा क्वेश्चन आपके लिए लाया हूँ।
तो चलिए इसे सॉल्व करते हैं। यहाँ पे हमें ढूंढना है, वो है myth, M Y T H, वो ढूंढना है इन बॉक्सेस में। तो उसका कोड क्या होगा, इसका राइट आंसर जो होगा वो होगा इक्कीस छियासठ पिछहत्तर जीरो चार, इक्कीस छियासठ पिछहत्तर जीरो चार। चलिए इसे यहाँ लिख लेते हैं पहले, इक्कीस छियासठ पिछहत्तर जीरो चार। अब चलिए इसे ढूंढते हैं। तो अब अगर हम इसे ढूंढेंगे यहाँ पे, तो इक्कीस, इक्कीस हमें मिलेगा टू और वन, यहाँ हमें एम मिल गया, एम का कोड हो गया इक्कीस। अब छियासठ डबल सिक्स, यानी कि ये यहाँ से यहाँ तक, यानी कि वाई हमें मिल गया, वाई का कोड हो गया छियासठ। अब हमें ढूंढना है पिछहत्तर, पिछहत्तर हमें मिलेगा ये सेवन और ये फाइव, यानी कि टी जो कि थर्ड है। अब एच के लिए जीरो और फोर, ये जीरो और यहाँ पे फोर, ये मिल गया एच। तो एम वाई टी एच हमें सब मिल गए। तो राइट आंसर इक्कीस छियासठ पिछहत्तर जीरो चार।